चंबा जिला में रविबार को कुरोना पोजिटीव 49 नए मामले सामने आए हैं इनमें से 20 लोग जिला के जनजाती क्षेतर बर्मोर में निर्मान धीन जीयमार परिजना गैनम कंपनी में कारिरत हैं इसके अतरिक्त आठ लोग चंबा नगर के बाड लोवर जौलकडी के रहने वाले हैं तीन लोग हरदासपुरा बाड से आठ लोग चौंतड़ा बाड के मोहला बन गोटू से तथा तीन लोग स्वास्टे खंड पुखरी के तहत देहरा गाओं के निवासी हैं इसके साथ ही जिला चंबा में करोना संक्रमित लोगों का आंकड़ा 523 पहुँच गया है जिसमें एक्टी मामले 154 हैं जबकि 373 लोग करोना से जंग जी चुके हैं जिला स्वास्टे अधिकारी चंबा डॉक्टर गुरमीत कटोच ने बताया कि रविवार को पोजिटिव आई 49 मामलों में 20 लोग भरमोर के एक प्रोजेक्ट में कारे रते हैं उनके अनसार स्वास्टे विभाग पोजिटिव आई लोगों को कोबिट सेंटरों तक पहुँचाने तथा उन्हें होम आईसोलेशन करने में लगा हुआ है डॉक्टर क्टोच के अनसार जिला में लोग होम आईसोलेशन सुविदा का भी लाब ले रहे हैं तथा अब तक जिला में 41 करोना संक्रमित लोग होम आईसोलेटिड हैं तथा उपचार ले रहे हैं चार तारीक के जो हमारे सेंपल के रिपोर्ट्स अवेटेड थी उसमें से 85 सेंपल की जो रिपोर्टर अवेटेड थी उसमें से 46 जो हैं वो नेगटिव हो गए हैं थर्टी नाइन पेशिट्स जो हैं वो पॉजिटिव हैं उसमें से 5 लोग चलाकड़ी से हैं जो बस तीन हागतासपर से आठ बंगोटू से पर तीन देहरा से यह सभी ही लोग जो है वो प्रैमरी कॉंटेक्ट्स हैं पॉजिटिव के और 20 लोग जो है इसमें पॉजिटिव जो हैं वो जो हमारे स्वास्ति लुपा की टीम में लगी हुई हैं उनको स्थानांतरित किया रहा है जो लोग ओम आइसोलेट हो सकते हैं जो गईलाइन को पुरा कर रहे हैं उनको हम आइसोलेट किया जाएगा और बाकियों को जो हम लोग केटेगरी वाईस डिया दीशी य 10 में से 9 नगटillyव हो गए एक जो था वूसेंपल किन रेच आइसे 239 जो है स्थानांतरित किया जा रहा हैं और जो हो परकरिया हैं उसको स्वास्तिय प्लॉपकर वारे तर्में से जो फौलल कर रहा है 227 हमारे नए सेंपल गए गे गे उसमें से 182 सेंपल जो है वो नेगटिव हो गए है और 45 सेंपल की जो रिपोर्ट है अभी अवेटिड है अभी तक जिला चंबा में हम लोगों ने 17,482 सेंपल की हैं अभी तक जो है हमारे टोटल पॉजिटिव पॉन सो तेइस हो हैं आपका फैसला निउस टीवी के लिए जिला चंबा से वीरो चीफ एमेम डैनिल की रिपोर्ट